Hello everyone, welcome to K K classes. मैं गंगाधर सर आपका स्वागत करता हूं। पिछली क्लास में हमने Heart पढ़ा था और आज Heart को ख़त्म करते हुए कुछ महत्वपूर्ण बिंदु उसमें रह रहे हैं। फिर हम रक्त समूह पढ़ेंगे, ब्लड ग्रुप, ठीक है। और आज जो है आपका रक्त परिसंचरण तंत्र जो है इस क्लास में ख़त्म होने की पूरी पूरी संभावना है। तो आप कुछ पॉइंट रह गए थे तो उनको पढ़ लीजिए। किस में? हृदय में ही, Heart में। Heart में कुछ पॉइंट रह रहे थे तो उनको पढ़ लेंगे। तो पहला पॉइंट देख लीजिए क्या है। देखो भाई, आपको मैंने ये बताया, देखो इधर कई पॉइंट रह रहे थे तो उनको लिख लेते हैं कि एक तो ये है कि हृदय जो है वो वो एक चक्र में, एक चक्कर का मतलब कि ये हृदय आपको बताया था, ये सेप्टम, ठीक है, और यहाँ पर आलिंद, यहाँ पर भी आलिंद, ये निलय और ये निलय। एक चक्कर का मतलब यहाँ फेफड़े से रक्त आया, फिर यहाँ से द्विदलीय कपाट से निकलता हुआ यहाँ से, फिर यहाँ से निकल करके फिर यहाँ में आया, फिर यहाँ से यहाँ करके फिर यहाँ से डायरेक्ट लंग्स में गया, ऐसे था। ये बताया था मैंने पिछली क्लास में आपको, ठीक है ना। इसको कहते हैं एक चक्कर, यानी फेफड़ों से निकल के वापस फेफड़ों में आना। तो प्रश्न ये कह रहा है क्या कि ये आता भी है प्रश्न, क्या पूछा है प्रश्न में कि हृदय द्वारा, हृदय द्वारा एक चक्र में, चक्र में पंप किया गया, पंप किया गया रक्त की मात्रा, रक्त की मात्रा पूछी जाती है और वो है आपकी लगभग सत्तर एम एल, सत्तर एम एल। तो एक चक्कर में तय की गई मात्रा कितनी है? सत्तर एम एल। आगे होगी आपकी बात समझ में। लेकिन कई बार परीक्षा में ये भी पूछ लिया जाता है कि Heart यानी कि हृदय द्वारा, Heart द्वारा एक मिनट में, एक मिनट में।
एक मिनट की बात कर रहा हूँ भाई मैं, वो एक चक्कर था पीछे जो था, ठीक है ना, पिछली लाइन। तो एक मिनट में पंप किया गया रक्त की मात्रा ये कितनी है भाई? तो ये है आपकी भाई साहब एक मिनट में, एक मिनट में यानी कि साठ सेकंड कह देते हैं इसको, तो इसको कहते हैं पाँच लीटर, पाँच लीटर प्रति मिनट, एक मिनट की बात है। यानी कि सीधी सी बात है कि ऐसे यहाँ पर मैंने आपको बताया सेप्टम, ये दो भाग, आलिंद आलिंद और निलय और निलय, ठीक है ना। यहाँ से रक्त आया, फिर ऐसे आया, फिर यहाँ से यहाँ गया, फिर ऐसे आया, फिर यहाँ से डायरेक्ट फेफड़ों में गया यहाँ, ठीक है, लंग्स। अब ध्यान से समझिए भाई क्या है, एक मिनट में, एक मिनट में यहाँ रक्त आया, फिर ऐसे, फिर यहाँ, फिर ये वापस यहाँ, फिर ऐसे, फिर ऐसे, तो वही रक्त का प्रवाह होता रहता है, फ्लो। तो एक मिनट में मैंने देखा कि यहाँ पर कितना रक्त ऐसे आया और वापस ऐसे गया कितना, तो वो आया पाँच लीटर। तो ये पाँच लीटर है, कई बार परीक्षा में पूछा भी गया है भाई इसके बारे में। इसको कहते हैं क्या, ये जो पाँच लीटर बताया ना भाई, एक, एक मिनट में पाँच लीटर रक्त का फ्लो होता है, इससे कहता है एक कार्डियक आउटपुट कहते हैं इसको। क्या कहते हैं? कार्डियक आउटपुट, ठीक है। तो आप इसको लिख लीजिए कि जो ये जो मात्रा है ना, ये इस मात्रा को कहते हैं क्या, Cardiac, cardiac output, cardiac output, ठीक है भाई। तो कहने का मतलब आप समझ गए होंगे ये चीज़ को, ठीक है। अब ध्यान से समझना, और भी प्रश्न पूछे जाते हैं क्या आगे। ये है कि आपसे ये भी पूछा जा सकता है क्या कि जो अलग-अलग जो Heart होते हैं, मतलब कि मानव रक्त के बारे में, मानव हृदय के बारे में तो आपको मैंने बता दिया भाई कि ये ये होता है, ठीक है ना। लेकिन मैंने कई चीज़ें जो हैं वो आपको छोड़ दी थी कि जैसे तिलचट्टा है, केंचुआ है, ऑक्टोपस है, इनमें कई में कित बहुत सारी दिक्कतें आती है भाई, पूछे जाते हैं ये एग्जाम्पल प्रश्न परीक्षा में, तो वो चीज़ भी आप लिख लीजिए। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर लिख देता हूँ क्या कि जो आपके मैमल्स हैं, स्तनधारी, देखो ये स्तनधारी जिन्हें क्या कहते हैं, मैमल्स।
स्तनधारियों को क्या कहा जाता है? मैमल्स। और स्तनधारियों में कौन आता है? तो ध्यान समझना, जो भी आपके मनुष्य हैं, मनुष्य में पुरुष और स्त्री दोनों आते हैं। कहीं तुम स्त्रियों के स्तन होते हैं, बोले स्त्री मनुष्य, लड़के नहीं, लड़के भी स्तनधारियों में आते हैं भाई, है ना। जितने भी मनुष्य हैं वो आपके जितने भी, जैसे कि ये घड़ियाल, ठीक है ना, घड़ियाल, घड़ियाल जिसे आप मगरमच्छ भी कह देते हैं, ठीक है ना, ये हैं। और आपके जितने भी पक्षी हैं, ठीक है ना भाई, तो ये हैं भाई। तो जितने भी स्तनधारी का मतलब आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर घड़ियाल, मनुष्य, मगरमच्छ, इनकी बात हो रही है। तो इनमें जो है हृदय के चार पार्ट होते हैं भाई। हार्ट की बात कर रहे हैं, हार्ट के कितने पार्ट होते हैं? चार पार्ट होते हैं भाई। चार पार्ट का मतलब चार चैम्बर होते हैं। चार चैम्बर का मतलब दो तो आलिंद और दो निलय स्तनधारियों में। आ गई होगी बात आपके समझ में? दो आलिंद और दो निलय, चार पार्ट का मतलब चार चैम्बर। यानी कि मनुष्य का जो हृदय आपने पढ़ा पिछली क्लास में, वैसे ही होते हैं इनके सबके, मगरमच्छ के, पक्षियों के, घड़ियाल और मनुष्य के। इनको मैमल्स कहते हैं। स्तनधारी जो भी हैं, और भी एग्जाम्पल स्तनधारियों के, ठीक है ना। अब ध्यान से समझना आगे की कार्रवाई क्या है मामला। देखो इधर, अगर मैं आपसे ये कहूँ कि, और अगर मैं पूछूं कि आपसे कि और की क्या है मामला, तो जैसे कि मैं आपसे कहूँ कि आपके जो रेप्टाइल्स है, एम्फीबियन है, तो आप अभी समझ नहीं पाओगे कि एम्फीबियन क्या होता है, रेप्टाइल्स क्या होता है। तो मैं ऐसे ही आपको बता देता हूँ, ध्यान से समझना भाई, कि जैसे आपका ये है मछली कह लेते हैं, मछली, ठीक है ना। तो मछली के जो है हार्ट में, मछली, मछली के दिल में, हार्ट में दो पार्ट होते हैं बेटा। कितने पार्ट? दो पार्ट, दो चैम्बर। दो चैम्बर कौन कौन से? वही, एक तो आलिंद और एक निलय। ए और एन का मतलब समझ जाना भाई, ठीक है ना। एक आलिंद और एक निलय होता है। अब एक आलिंद एक निलय का मतलब ये आपका, जैसे ये चार चैम्बर बताए थे मैंने आपको ऐसे ऐसे, तो उसका सिर्फ एक एक चैम्बर ही होता है इसमें, एक आलिंद और एक निलय बस, ठीक है। और मछली में ये कहा प्रश्न देखो यहाँ से ये बनता है कि मछली में इकहरा, इकहरा परिसंचरण होता है भाई।
इकहरा परिसंचरण क्यों? क्योंकि आप देख लीजिए एक आलिंद और एक निलय है। मनुष्य के में तो देखो कैसे कैसे घूम घूम के जाता था रक्त, ठीक है ना भाई। और ध्यान से समझना भाई क्या है कि इसमें मछली में एक आलिंद और एक निलय होने के कारण देखो ऐसे एक आलिंद और एक निलय, जैसे भी ये आलिंद मान लो ये निलय मान लो, तो इसमें रक्त जो है शुद्ध अशुद्ध अलग अलग नहीं हो पाते, क्योंकि मनुष्य में तो ऐसी व्यवस्था थी कि व्यवस्था शुद्ध एक साइड अशुद्ध एक साइड, लेकिन यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर अशुद्ध रक्त बहता रहता है भाई, शुद्ध अशुद्ध अलग नहीं, नहीं होता भाई। तो अशुद्ध रक्त बहने के कारण, इसमें मछलियों की बात कर रहे हैं, अशुद्ध रक्त बहने के कारण इसके हृदय को, किसके हृदय को, मछली के, इसके हृदय को क्षीरीय हृदय, क्षीरीय हृदय का मतलब सिरा, वेनस Heart, क्षारीय हृदय यानी कि वेनस Heart कहते हैं। आगे क्या बात आपके समझ में, ठीक है। तो मछली का जो, जो Heart होता है उसमें दो ही पार्ट होते हैं, एक आलिंद होता है एक निलय होता है, ध्यान रखना। और उसमें शुद्ध अशुद्ध रक्त मिक्स रहता है, ठीक है ना, शुद्ध रक्त नहीं होता, अशुद्ध अशुद्ध बहता रहता है उसी में। और इस अशुद्ध रक्त के बहने के कारण इसे वेनस Heart कहते हैं भाई। क्या कहते हैं, क्षारीय या सीरीय हृदय कहते हैं भाई, ठीक है, क्षारीय नहीं सीरीय भाई, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपके समझ में आ गई होगी मछली के बारे में, ठीक है ना भाई। अब ध्यान से समझना भाई, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बात क्या है कि एक प्रश्न और आएगा यहाँ पर, क्या कि मछली तो हो गया, लेकिन सांप की बात करें, सांप तो सांप को कहते हैं, आगे चल करके पढ़ेंगे भाई, इन्हों कहते हैं रेप्टाइल। सांप को क्या कह-, कहा जाता है, रेप्टाइल। रेप्टाइल, रेप्टाइल उन्हें कहते हैं। देखो ये बिल्कुल आना चाहिए भाई, मैंने कहा स्तनधारियों को मैमल्स कहते हैं, तो ऐसे याद रखेंगे, स्तनधारी का मतलब मम्मी का जो दूध पीते हैं वो मम्मी मम्मी कहते रहते हैं, तो स्तनधारी स्तन होंगे तभी तो दूध पिएंगे बच्चे छोटे, मम्मी मैमल्स स्तनधारी। रेप्टाइल, टाइल, टाइल शब्द जुड़ा हो तो टाइल पे कोई रेंग ऐसे फिसलते हैं रेंगते हैं, तो सांप जो है रेंग कर, जो भी रेंग के चलने वाले जानवर होते हैं, रेंग कर का मतलब घिसल के, पैर नहीं होते इनके, तो इन्हें रेप्टाइल श्रेणी में रखा गया है, ठीक है ना। और दूसरा है आपका मेंढक।
मेंढक जल में भी रहता है और थल में भी रहता है, पानी में भी और ज़मीन में भी, इसलिए इसे एम्फीबियन कहा गया है। एम्फीबियन, एम्फीबियन उसे इंग्लिश में कहते हैं, लेकिन इसको हिंदी में उभयचर कहते हैं। भाई क्या कहते हैं? उभयचर। तो ये चीज़ समझ में आ गई होगी। सांप को रेप्टाइल, मेंढक को एम्फीबियन। अब इनमें क्या होता है कि इनमें जो आपका जो Heart है उसमें Heart के, इन दोनों के Heart की बात कर रहे हैं भाई, तो इन दोनों के Heart में तीन पार्ट होते हैं बेटा। कितने पार्ट होते हैं? तीन पार्ट। तीन पार्ट में अगर मैं आपसे कहूँ कि दो तो आलिंद होते हैं और एक होता है निलय, दो आलिंद और एक निलय। तो ये चीज़ समझ में आ गई होगी दोनों को, दोनों चीज़ें समझ में आ गई, दो आलिंद और एक निलय। लेकिन एक बात मुझे बताओ कि रेप्टाइल के अंतर्गत तो मगरमच्छ भी आता है, घड़ियाल भी आता है, ठीक है ना। कहीं तुम ये सोचो सारे रेप्टाइल में तीन पार्ट होते हैं, इसमें अपवाद है एक रेप्टाइल्स में, रेप्टाइल्स में एक अपवाद है, जैसे कि घड़ियाल। क्या है घड़ियाल? घड़ियाल जो मैं ऊपर मैमल्स में लिख चुका हूँ, घड़ियाल या मगरमच्छ, ठीक है। तो ये होने को तो रेप्टाइल हैं, लेकिन इनके Heart के जो हैं, Heart के कितने पार्ट होते हैं? फोर पार्ट होते हैं भाई, ध्यान रखना, मनुष्य की तरह। तो ये ध्यान रखना भाई, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ आपके ध्यान से समझना, अगला पॉइंट क्या लिखेंगे? अगला पॉइंट ये है कि आपने देखा होगा कि तिलचट्टा, तिल चट्टा, तो तिलचट्टा जिसे आप कॉकरोच भी कह देते हैं, तिलचट्टा जिसे कॉकरोच भी कह देते हैं, तो इसमें जो Heart के पार्ट होते हैं मैं बता दूं, कक्षा, चैम्बर, वो होता है तेरह, तेरह कक्षीय हृदय होता है किसमें? कॉकरोच में। हमारे कितने हैं हमारे शरीर में? हमारे में चार हैं, इसमें कितने हैं? मनुष्य में चार है, इसमें तेरह कक्ष हैं भाई। तो ये परीक्षा में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि तिलचट्टे के जो Heart है उसमें कितने कक्षीय हृदय होता है, तो तेरह कक्षीय भाई, ठीक है ना भाई। लेकिन यहाँ पर एक पॉइंट और लिखेंगे, यहाँ पर रिमार्क डाल करके, क्या कि आपने एक नाम सुना होगा, दो, एक तो ऑक्टोपस, क्या सुना होगा? ऑक्टोपस, ऑक्टोपस आपको जब इनको पढ़ाएंगे अभी डिटेल, चिंता मत करो, जब डिटेल में चित्र वित्र बता के बताएंगे आपको, चिंता मत करो। ऑक्टोपस है और है आपका एक केंचुआ। केंचुआ के बारे में तो मैंने आपको पढ़ा दिया, केंचुए की तस्वीर भी दिखाई थी पिछली क्लासों में, केंचुआ है। तो ऑक्टोपस और केंचुआ जो है इनमें जो है, इनमें दोनों में ही एक से अधिक, एक से अधिक Heart होते हैं। ध्यान रखना, Heart की बात कर रहा हूँ मैं, पार्ट की नहीं कर रहा। Heart होते हैं, यानी कि जो दिल होते हैं ना, दिल, हृदय, वो एक नहीं होता इनमें, एक से ज़्यादा होते हैं। तो कई लोग गाने गाते हैं ना, ए काश कहीं ऐसा होता कि दो दिल होते सीने में, तो उससे कह दिया करो भाई साहब केंचुआ है क्या तू, है ऑक्टोपस है क्या? मनुष्य में तो एक ही दिल होता है, चार चैम्बर होते हैं, लेकिन कोई ऐसे गाना गाए हैं तो उसे ऑक्टोपस या केंचुआ कहेंगे। या फिर अगर कोई आपकी कोई गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड हो और वो अगर किसी और के साथ व्यवस्था बढ़ जाए तो इसका समझ लेना उसके पास दिल बहुत सारे हैं, उसे ऑक्टोपस या केंचुआ की संज्ञा दे दी जाए। तो मोबाइल में नंबर डिलीट करके उसका नाम ऑक्टोपस और केंचुआ रख सकते हैं आप, ठीक है बेटा। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना। केंचुए की एक चीज़ मैं बता दूं आपको, ध्यान समझना केंचुए के बारे में कि केंचुआ जो है किसान का मित्र कहलाता है, ठीक है। क्यों कहलाता है? क्योंकि ये जो है आपके जो खेत में जो गोबर होता है, है वर्मी कंपोस्ट खाद बनाता है, मतलब उस खाद को खाता है और पीछे से जो अपशिष्ट पदार्थ के माध्यम से वर्मी कंपोस्ट खाद बनाता है जो कि बहुत ही उपजाऊ होती है। तो इसे केंचुए को किसान का मित्र भी कहा जाता है, किसान का मित्र कहा जाता है। और इसे एक चीज़ और दी गई है संज्ञा, इसको प्राकृतिक हलवाहक, क्या बोलते हैं? प्राकृतिक हल वाहक। वाहक का मतलब, हल का मतलब हल जोतने वाला, क्योंकि ये मिट्टी वगैरह या गोबर वगैरह को खा करके इतना गजब का जो है मतलब मिट्टी को उथल पुथल कर देता है ना, खा करके वो उपजाऊ बना देता है कुल मिला के, और बहुत अच्छे अच्छे पदार्थ उसके बारे में पढ़ेंगे डिटेल में, लेकिन ये दो चीज़ तो आप लिख ही लीजिए, ठीक है भाई। तो ये चीज़ आपके समझ में आ गई होगी, ठीक है। आगे की अगर बात करें तो ध्यान समझना, अगले पेज में क्या लिखने वाले हैं हम। अगला देखिए भाई क्या है कि मैं आपको ये बता चुका हूँ कि देखो अब आगे चल करके आप देखेंगे कि जो है कई बार Heart अटैक आ जाता है, Heart अटैक जिसे कहते हैं, हृदयाघात, ठीक है। तो यहाँ से प्रश्न बनता है क्या कि हृदयाघात, हृदयाघात, हृदयाघात जिसे हार्ट अटैक, ठीक है, कहते हैं ना भाई। अब ध्यान समझना हार्ट अटैक कैसे कि देखो इसका लॉजिक बहुत सारे होते हैं, डॉक्टर्स जो है वो कई रीजन इसको बताते हैं, ठीक है ना। तो ज़्यादातर जो है कि फैट जमा होता हो जाती है, वसा जो है वो जमा हो जाती है कोलेस्ट्रॉल के रूप में रक्त वाहिनियों में, तो वो संकुरी हो जाती है और उसमें ब्लड का फ्लो ढंग से नहीं हो पाता है, और कई कारण है हार्ट अटैक के, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक प्रश्न बनता है कि हार्ट अटैक के, के पहले घंटे को, यानी कि पहले घंटे का मतलब जब किसी व्यक्ति को सीने में दर्द और हार्ट अटैक आ जाए, तो हार्ट अटैक आने के पहले घंटे को, पहले घंटे को गोल्डन हॉवर के नाम से जाना जाता है, गोल्डन हॉवर, ठीक है ना। हार्ट अटैक के पहले घंटे को गोल्डन हॉवर कहते हैं भाई। क्यों कहते हैं गोल्डन हॉवर? इस एक घंटे के अंतर्गत अगर आप उस मरीज को डॉक्टर के पास पहुंचा पहुंचा देते हैं और उचित दवाई का उपयोग कर दिया जाए तो उसकी जान बच सकती है, तो इसे गोल्डन हॉवर की संज्ञा दी गई है पहले घंटे को, ठीक है ना भाई। ज़्यादा देरी हो जाए तो व्यक्ति निपट जाता है इसमें, ध्यान समझना। अब यहाँ पर अगर मैं कहूँ आपसे कि हार्ट अटैक में, यानी कि जो हृदयघात होता है, हार्ट अटैक के रोगियों को, हार्ट अटैक के रोगियों को एक दवाई दी जाती है जिसका नाम है बीटा, अल्फा बीटा वाला बीटा ब्लॉकर्स, बीटा ब्लॉकर्स नामक दवाई दी जाती है भाई। कौन सी दवाई दी जाती है? बीटा ब्लॉकर्स, ठीक है भाई। अब ध्यान समझना, कई लोगों को जो है कि किसी का हार्ट में कोई दिक्कत आ जाती है तो उसका हार्ट ट्रांसप्लेशन कर देते हैं, यानी कि उसके हार्ट को दूसरे के हार्ट से चेंज कर देते हैं। तो ये जो पहली बार जो किया था विश्व में सबसे पहले, उसका नाम है डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड। तो यहाँ से भी प्रश्न बन सकता है कि तीन दिसंबर, कब की बात है? तीन दिसंबर, तो ये तीन दिसंबर तो याद रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन सन जरूर याद रख लेंगे, नाइनटीन सिक्सटी सेवन, उन्नीस सौ सड़सठ की बात है। और उन्नीस सौ सड़सठ में एक अफ्रीका, अफ्रीका देशी, अफ्रीका, अफ्रीका की बात है ये, और जो डॉक्टर है जिसका नाम है डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड ने, डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड ने 3 दिसंबर 1967, जो कि अफ्रीका का मूल निवासी था, ठीक है, विश्व का विश्व का प्रथम हृदयारोपण, शुद्ध हिंदी में हृदयारोपण कहेंगे लेकिन इसे अंग्रेजी में हार्ट ट्रांसप्लांट, प्रथम हृदयारोपण किया। आ गई बात समझ में? विश्व की बात है भाई, विश्व में डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड ने, ठीक है। और अगर भारत की बात की जाए कि भाई भारत में ये कारनामा किसने किया पहली बार, तो ये बात है लगभग तीन तारीख की ही थी, लेकिन तीन अगस्त का महीना था, तीन अगस्त 1994, 1994 को भारत में ये जो डॉक्टर का नाम है डॉक्टर वेणुगोपाल, डॉक्टर वेणुगोपाल जो कि आपके एम्स, जो दिल्ली में हॉस्पिटल है बहुत बड़ा, एम्स एम्स दिल्ली के डॉक्टर थे डॉक्टर वेणुगोपाल, इसने ट्रांसप्लांटेशन किया था भाई भारत में सबसे पहले। तो आप लिख सकते हैं कि भारत में सबसे पहले, भारत में सबसे पहले हृदयारोपण, ठीक है। तो ये याद रखेंगे। तो देखो ये सब भगवान की देन है, भगवान कृष्ण की ये देन है कि ये व्यवस्थाएं जो हैं वो याद हो गई। क्योंकि देखो कैसे विश्व में तो डॉक्टर क्रिश्चियन, तो क्रिश्चियन से कृष्ण भगवान याद हो गया, हाँ? और वेणुगोपाल से गोपाल भी कृष्ण भगवान का ही नाम है, तो दोनों ही क्रिश्चियन बर्नार्ड और वेणुगोपाल, भारत में तो वेणुगोपाल और विश्व का ये है, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे, ठीक है ना। अब मैं अगर आपसे यहाँ पर ये कहूँ कि ये तो चलो मैंने आपको बता दिया कि ये व्यवस्था ऐसे होती है। लेकिन मैं अगर आगे की बात करूं कि Heart की जो सारी चीज़ तो मैंने आपको बता दी कि जो हेमरेज कैसे होता है, बीपी के बारे में भी मैंने आपको बता दिया है, ठीक है ना। लेकिन अगर मैं आगे की अगर बात करूं तो ध्यान से समझना, एक प्रश्न आता है परीक्षा में, क्या डायरेक्ट पूछ लिया जाता है कि भाई जो फेफड़े श्वसन तंत्र मैंने बताया था, तो फेफड़े से ऑक्सीजन को लेकर के कौन जाता है, तो आप कहेंगे सर ब्लड। फिर मैं कहूँगा नहीं ब्लड में कौन, तो आरबीसी। फिर मैं कहूँगा कौन, तो हीमोग्लोबिन। तो हीमोग्लोबिन जिसे एचबी से हम लिख सकते हैं, हीमोग्लोबिन का एक अणु ऑक्सीजन के कितने अणु ले जाता है भाई, तो O2 के चार अणु। हीमोग्लोबिन का एक अणु जो है ऑक्सीजन के चार अणु को ले जाता है भाई साहब कहाँ, अंगों तक, ठीक है, या परिवहन करता है, ये लिख सकता है, परिवहन करता है। हीमोग्लोबिन का जो एक अणु है वो ऑक्सीजन के चार अणुओं को ले जाता है, ठीक है। तो मैं प्रश्न ये पूछूं आपसे पीछे के पढ़ाए हुए में से कि सर्वाधिक जो हृदय के जो कोष्टक हैं वो किस जीव में पाए जाते हैं, तो आपका आंसर रहेगा कॉकरोच, तिलचट्टा जिसे कहते हैं, ठीक है ना भाई। अब मैं अगर आप आपसे ये कहूँ, क्या एक प्रश्न आता है कि कभी भी जब ये जो है कि का जो आर्टिफिशियल Heart, कृत्रिम हृदय, कृत्रिम हृदय की अगर बात करें, कृत्रिम हृदय, तो कृत्रिम हृदय की अगर बात करें जिसे आर्टिफिशियल Heart कहते हैं, एक अमेरिका के वैज्ञानिक हुए हैं, अमेरिकन अमेरिकन वैज्ञानिक हुए, अमेरिकन वैज्ञानिक जिसका नाम था रॉबर्ट जार्विक। तो कृत्रिम हृदय जो है वो अमेरिका के एक वैज्ञानिक था रॉबर्ट जार्विक ने निर्माण किया।
और इस हृदय का नाम दिया जार्विक सेवन। यानी कि इस Heart का जो नाम दिया वो क्या दिया, जार्विक सेवन। क्या नाम दिया गया, जार्विक सेवन, ठीक है। और ये जो मैं बात करते हैं हृदय के, जो बता रहे हैं कि ये जो रॉबर्ट जार्विक है इसने निर्माण किया और उसे नाम दे दिया जार्विक सेवन, ये है 1985 की, 1985 की बात है भाई, ध्यान रखना। लेकिन परीक्षा में ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि इस कृत्रिम हृदय को लगाया कहाँ गया भाई, ठीक है ना। कृत्रिम जो हृदय है, कृत्रिम हृदय किसमें लगाया, पहली बार किसमें लगाया, फर्स्ट बार किसमें लगाया गया, तो आप लिख सकते हैं नाम ही किसमें, क्या नाम ही लिख दो, फर्स्ट बार ये लगाया गया आ, माइकल, अमेरिका का ही था ये, अमेरिका का ही था ये माइकल भी, तो इसका नाम क्या है, माइकल, माइकल ड्रमंड, ड्रमंड। तो माइकल ड्रमंड में ये आर्टिफिशियल जो है Heart लगाया गया भाई पहली बार। आगे होगी बात आपके समझ में। लेकिन तुम कहोगे सर ये कृत्रिम हृदय कैसे, तो देखो मैं बता दूं आपको, जब अंदर के Heart जो फेल हो जाते हैं तो आजकल तो चलो ट्रांसप्लांटेशन हो जाता है, लेकिन कोई हृदय मिले ही नहीं आपको, ये बताओ कि किसी का रक्त मतलब किसका Heart लगाएं, कोई देने को तैयार ही नहीं हो, तो आर्टिफिशियल रक्त जो हृदय लगाया जाता है उसको पीठ पर, पीठ पर लगा देते हैं, उसको पीठ पर लिए लिए डोलते हैं उसको, और पीठ पर लगाने के बाद फिर उसमें से जो मशीन लगा देते हैं, वहाँ से रक्त को अंदर जो शरीर में कुछ छेद लगा करके उसको सिरा और धमनी में जोड़ दिया जाता है, फिर वहाँ से जो है रक्त पंप होता रहता है भाई। ये चीज़ है। अगर आप इसको देखना चाहो कि ऐसे कैसे होता है तो मैं आपको बता सकता हूँ कैसे मामला है। आर्टिफिशियल ये, ये देखो भाई, दिख रहा होगा आपको, ये देख लो। इसमें जो ये बैग में देखो ये ऐसे लगा देते हैं और यहाँ पर वैसे इनको लिए लिए डोलते रहते हैं कि नली पाइप से इनको अंदर से जो भी है खतरनाक, यानी कि हमेशा ये पीठ पर लगे रहें तब जाके बात बनेगी भाई, ठीक है ना। तो ये चीज़ आपके समझ में आ गई होगी सारी चीज़ें, ठीक है। तो इस चीज़ को मैं यहाँ लगा देता हूँ जो आपको देखने में दिक्कत आएगी।
ठीक है। तो ये चीज जो है आपका, ये माइकल ड्रमंड नहीं है, ध्यान रखना भाई, ये मैंने एग्जांपल लिया है, ये नहीं कि ये माइकल ड्रमंड है भाई जिसमें लगाया था वो यही है, नहीं, ऐसे होता है आपका क्या, ये देखो जारविक ने किया, ठीक है। तो ये चीज़ है आपकी, ये आपके प्रश्न आते हैं एग्जाम में। और अगर मैं लिखूं आपको ध्यान समझना कि हम अगले पॉइंट पे चलता हूं और आगे एक हेडिंग डालेंगे क्या, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हृदय में सूचना का प्रवाह कैसे चलता है भाई, हृदय में हार्ट कंडक्टिव सिस्टम जिसे कहते हैं, तो आप यहाँ हेडिंग डाल सकते हैं, हृदय में सूचना का प्रवाह, हृदय में सूचना का प्रवाह, ठीक है। यानी कि आप इसको लिख सकते हैं हार्ट कंडक्टिव सिस्टम, यानी कि हार्ट कैसे काम करता है कुल मिला के, ठीक है। अब देखो इधर कि मानव हृदय जो है ये ऐसे काम नहीं करता है, ध्यान रखना, इसमें कुछ करंट देनी पड़ती है, यानी कि बिजली की करंट, ठीक है ना भाई। और ये जो बिजली की करंट यानी कि इसमें जो है धारा बहती है, तब से यानी कि आपको मैं पढ़ा देता हूँ, चलो लिखा देते हैं यहाँ पर पॉइंट क्या है कि जो मानव हृदय है, ये मनुष्य का जो हृदय, मनुष्य के हृदय में एसी डीसी करंट पढ़ोगे ना आप फिजिक्स में, तो अल्टरनेटिव करंट जो होती है, प्रत्यावर्ती धारा, एसी करंट, एसी धारा का प्रवाह होता है। कौन सी धारा का प्रवाह होता है? एसी, अल्टरनेटिव करंट जिसे प्रत्यावर्ती धारा जिसे कहते हैं, डीसी को दिष्ट धारा कहते हैं, ठीक है ना भाई। और ये एसी धारा के कारण ही कि ये जो है ये साइन तरंगे होती हैं भाई, साइन तरंगे होती हैं, कैसे ध्यान समझना कि अल्टरनेटिव करंट किसे कहते हैं, ये मैं आपको बता दूं कि ये ये आपकी एसी है, और अगर ये एसी का मतलब अटक अटक के करंट, प्रत्यावर्ती धारा, अगर ये धारा ऐसे डायरेक्ट ऐसे हो जाए डिस्ट धारा, तो ये तो है मान लीजिए, ये तो कौन सी है एसी, और ये कौन सी है डीसी। तो अगर डीसी धारा अगर व्यक्ति में ऐसे करंट अगर फ्लो होता है तो व्यक्ति जो है मुंह फाड़ देगा भाई, व्यक्ति मुंह फाड़ देगा। मुंह फाड़ देगा मतलब ये नहीं कि मुंह फाड़ दे, नहीं, मृत्यु हो जाएगी बेटा हो। आगे होगी बात समझ में, ठीक है ना भाई। अब ये चीज़ करता कौन है भाई? ऐसा क्या है कि क्या बिजली होती है कि हमारे शरीर में? ऐसा नहीं होता है ना, कोई बैटरी लगी होती है, लेकिन एक बैटरी के जैसे ही एक चीज़ होती है जिसका नाम आप लिख सकते हैं यहाँ पर क्या, कि हमारे हृदय के दाएं आलिंद की बात कर रहे हैं, दाएं आलिंद में एक मशीन लगी रहती है जिसे पेस मेकर कहते हैं भाई, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एक पेस मेकर, पेस मेकर लगा होता है, ठीक है, ठीक है, जो Heart को, जो Heart को एसी यानी अल्टरनेटिव करंट, प्रत्यावर्ती धारा, एसी धारा, धारा मतलब करंट, ठीक है, एसी धारा उपलब्ध कराता है, उपलब्ध कराता है, करता है या कराता है। अब ध्यान समझना, मैं बिल्कुल साधारण भाषा में आपको बता रहा हूँ भाई, ठीक है, जिससे हमारी धड़कनें, धड़कने को बीट्स भी बोल देते हैं, Heart बीट जिसे कहते हैं, चालू रहे, ठीक है, नहीं तो वो अगर चालू नहीं रहेंगी तो फिर हमारा Heart काम नहीं करेगा भाई, ठीक है ना। तो ये चीज़ आपके समझ में आ गई होगी मैं क्या कहना चाहता हूँ। अगर आप इसको ढंग से ही समझना चाहते हो तो ऐसे चित्र बना सकते हैं। देखो ये Heart हो गया मान लीजिए सादा, ये आपका सेप्टम हो गया भाई बीच में दो भागों में, और ये भाग आपका और ये भाग, ये आलिंद, ये भी आलिंद, ये निलय और ये भी निलय, ठीक है। बाएं दाएं आप लगा ही लेंगे कि इधर की साइड जो है ये तो है आपका क्या, बायां, बायां आलिंद बायां निलय, और यहाँ पर दायां आलिंद और दायां निलय। यहाँ पे जो शब्द आपको दिया था वो दिया था दायां आलिंद, तो दाएं आलिंद का मतलब आलिंद कह सकते हैं, दायां आलिंद ना लगा करके, क्योंकि ये जो है थोड़ा सा ऊपर नीचे थोड़ा हो सकता है, तो आप आलिंद शब्द जरूर लगाएं, सॉरी दाएं भाग जरूर लगा सकते हैं। हृदय के दाएं भाग लिख दीजिए यहाँ पे, दाएं भाग में, दाएं भाग में, ठीक है। दाएं भाग का मतलब ये बायां हो गया, ये लेफ्ट राइट हो गया। अब यहाँ पर पेस मेकर बनाना है आपको, तो पेस मेकर यानी कि यहाँ पर एक नोड ऐसे हो जाएगा, ये नोड बताएंगे आपको ऐसे नोड और ए वी नोड, ठीक है। और एक यहाँ पर हो जाएगा ऐसे, और ये यहाँ पर ऐसे ये हो गया। तो ये जो चीज़ मैंने आपको बताई है ये है आपका पेसमेकर, पेसमेकर, ठीक है। इसे क्या कहते हैं, पेसमेकर। अब ध्यान से समझना, यहाँ से प्रश्न बनते हैं भाई कि पेसमेकर जो है इसे हृदय का हृदय कहते हैं भाई, हृदय का हृदय, हार्ट का भी हार्ट है ये, कुल मिला ये नहीं है तो फिर हार्ट भी काम नहीं करेगा, ठीक है। एक तो प्रश्न ये बन गया पेसमेकर। और यहाँ पर जो मैंने दो नोड लिखे हैं यहाँ पर, एक तो ये वाला, तो इसको कहते हैं एस ए नोड, यहाँ से इसको ये राइट भाग हो गया, ठीक है। और यहाँ इसको लिख देंगे आप S A node, S A node हो गया। और ये जो हो गया ये इसे कहते हैं ए वी नोड, ये ए वी नोड हो गया, ये एस ए नोड हो गया। कहने का मतलब प्लग हो गए ये कुल मिला के, ठीक है। अब इनको क्या है कि देखो एस ए नोड को क्या कहते हैं, ध्यान समझना कि यहाँ पर अगर मैं लिखूँ आपको एस ए नोड के बारे में, अगर मैं कहूँ आपसे, ध्यान से समझना कि जैसे मैंने यहाँ लिख दिया एस ए नोड, एस ए नोड। तो सबसे पहले तो एस ए नोड की जो है फुल फॉर्म पूछ ली जाती है, क्या? साइनो आर्ट्रियल, एस ए हो गया नोड, ठीक है। और ए वी नोड की अगर फुल फॉर्म पूछी जाए तो ए वी के भी लिख लीजिए, A V node, A V node की फुल फॉर्म हो जाएगी क्या? एट्रियो, एट्रियो वेंट्रिकुलर, वेंट्रिकुलर नोड। तो एस ए नोड और ए वी नोड की ये फुल फॉर्म मैंने आपको बता दी भाई, आ गई बात समझ में, ठीक है। तो यहाँ से आपको ये सारी चीज़ें आपको मैंने बता दी भाई, ठीक है ना भाई। अब अगर आगे की बात करूँ तो ये मैंने आपको जो है क्या कहते हैं इसको, Heart के बारे में जो ये आपका एस ए नोड है और एन ए नोड है, ठीक है, ये भी कहा जाता है भाई, ठीक है। अब मैं अगर आगे की बात करूं कि जो प्रश्न ये पूछा जाता है क्या कि एस ए नोड और एन ए नोड, तो एस ए नोड के बारे में प्रश्न पूछा जाता है कि एस ए नोड कहाँ पाया जाता है, तो आप देख करके बताएंगे एस ए नोड कहाँ पाया जाता है, तो आपका प्रश्न का आंसर रहेगा क्या? दाएं आलिंद में। किसमें? दाएं आलिंद में, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या करेंगे, देखो भाई, देखो जो पेस में या तो पेस मेकर को हृदय का हृदय कह देंगे या फिर ऐसे नोड को भी कह देते हैं भाई, ध्यान रखना ये चीज़ भी ध्यान रखना भाई, क्योंकि ऐसे नोड का ही प्रमुख कार्य ये होता है कि ऐसे नोड जो है जैसे साइनो आर्ट्रियल नोड भी कहते हैं, ये जो है जो आप फिजिक्स में पढ़ेंगे पोटेन विभव, विभव, तो जो विभव जो क्योंकि विभव होता है किसी बैटरी में या किसी चीज़ में विभव होगा तभी करंट फ्लो होगा, तो ये विभव जो है वो प्रोवाइड कराता है, पर्याप्त मात्रा में विभव जो है वो ऐसे नोड के माध्यम से मिलता है, और इसी कारण इसे ऐसे नोड को हृदय का पेसमेकर भी कहते हैं, ठीक है ना भाई, या गति प्रेरक भी कह देते हैं, या हृदय का हृदय भी कह देते हैं, किसे? इस ऐसे नोड को, ठीक है ना। तो ऐसे नोड को कह देते हैं, या फिर आपका जो पेसमेकर है इसको भी हृदय का हृदय कह देते हैं भाई, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना, कंफ्यूज मत होना। अब अगर आगे की बात करूँ, ध्यान समझना, तो आप लिख दीजिए यहाँ पर क्या लिखेंगे अगला पॉइंट कि जो एस ए नोड जो है, एस ए नोड।
एस ए नोड ये कहाँ पाया जाता है? तो ये पाया जाता है आपके दायां आलिंद में पाया जाता है भाई। किस में पाया जाता है? दाएं आलिंद में। ठीक है भाई। अब ध्यान समझना भाई क्या है कि आगे चल करके एक चीज़ और आएंगी आपको, जो मैं आपको चलो मैं बता देता हूँ। कभी कभार जो ये पेसमेकर जो है ये कार्य करना बंद कर देते हैं, ठीक है ना भाई, और उसकी जगह कृत्रिम पेसमेकर लगाया जाता है। तो आप लिख लीजिए यहाँ पर क्या है, कृत्रिम आर्टिफिशियल पेसमेकर। तो कृत्रिम पेसमेकर किसे कहते हैं? तो कृत्रिम पेसमेकर जो है इसका जो आविष्कार है वो जॉन कॉप्स ने किया था भाई। सबसे पहले तो ये याद रखेंगे, ये परीक्षा में पूछा भी है, जॉन क्रॉप कॉप्स, जॉन कॉप्स ने इसका आविष्कार किया। और इसमें जो है लिथियम आयन की बैटरी होती है, लिथियम आयन की क्या होती है, बैटरी होती है, ठीक है ना भाई। इसमें यूरेनियम धातु का भी प्रयोग कर लिया जाता है, लिथियम आयन की बैटरी और यूरेनियम धातु का प्रयोग, ठीक है भाई। तो लिथियम आयन की बैटरी होती है और उस बैटरी में यूरेनियम धातु जो है उसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है भाई। तो ये चीज़ भी आपको समझ में आ गया होगा कृत्रिम पेसमेकर के बारे में, ठीक है ना भाई। लेकिन अगर आप देखो कि कृत्रिम पेसमेकर असर होता कैसा है, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि कृत्रिम पेसमेकर एक कहाँ गया भाई साहब, ये देखो, ये देखो, यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर देखो ये आपका Heart है और Heart में जो है देखो ये wire, wire to right atrium और वायर टू राइट वेंट्रिकल। तो यानी कि राइट आरटीएम का मतलब मैंने क्या कहा था, आरटीएम का मतलब।
एवी नोड और ये सॉरी एवी नोड तो ये था एवी, एवी नोड और ये था एसए नोड, ठीक है। एसए नोड और एवी नोड के बारे में मैंने बताया था, आरटीएम, ठीक है ना भाई। तो एसए नोड और एवी नोड की अगर बात करें तो ध्यान रखना एसए नोड ये था और एवी नोड इधर, तो यहाँ पे तार लगा करके उसको तारों को बाहर निकाल दिया जाता है। देखो ये सुपीरियर वेना केवा के माध्यम से, देखो सुपीरियर वेना केवा, तो वेना केवा मैंने बताया था, सुपीरियर का मतलब महा, और वेना केवा का मतलब मैंने क्या बताया था, वेना केवा का मतलब मैंने एक तो था वेना केवा और एक था आपका क्या कहते हैं, भूल जाते हैं भाई, वेना केवा महाधमनी, महाधमनी तो ऑर्टा को कहते हैं, और वेना केवा आपका महाशिरा जिसे कहते हैं। हिंदी के वर्ड ध्यान नहीं रहता है, महाशिरा। तो महाशिरा जिसे वेना केवा कहा, तो वेना केवा के अंदर से तार को ले जा करके वायर, देखो ये वायर्स, ठीक है, और यहाँ से फिर इसको बाहर निकाल देते हैं। अब इधर की साइड जो है वो जगह रहती है थोड़ी, तो यहाँ शरीर के अंदर की रचना है वही, ये ध्यान रखना। और यहाँ पर ये लगा देते हैं ये बैटरी, जिसे कहते हैं पेस मेकर। और फिर क्योंकि अंदर का जो पेस मेकर वो काम नहीं करता, यहाँ जो लगा रहता था वो फेल होने की स्थिति में ऐसे करते हैं भी डॉक्टर, यहाँ से तार वार जोड़ करके <laughs> कनेक्शन कर देते हैं और फिर यहाँ पर ये पेस मेकर लगा देते हैं। फिर ये जो है समय समय पर बदली भी जाती है, ध्यान रखना, क्योंकि जैसे बैटरी है, फ़ोन की बैटरी है तो वो भी ख़राब हो जाती है ना भाई, सारी ज़िंदगी थोड़ी चलती है। तो ये जो समय समय पर इसको चेंज कर दिया जाता है भाई, ठीक है। तो ये चीज़ आपके समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो इसको जो है मैं आपको यहीं पर ही बता देते हैं। एवी नोड की फुल फॉर्म मैं इधर लिख देता हूँ। एवी नोड की फुल फॉर्म एल्टीओ, एट्रियो है भाई, एट्रियो वेंट्रिकुलर, वेंट्रिकुलर नोड, ठीक है। और लिथियम आयन या यूरेनियम धातु का प्रयोग किया जाता है।
किसकी बात कर रहे हैं? ये पेसमेकर की, ये रहा पेसमेकर। और ये सुपीरियर वेना केवा इसे कहते हैं महाशिरा। तो महाशिरा से होकर के ये जा रहा है तार, ठीक है। और ये आपका क्या हो गया? पेसमेकर, ये वाला, ठीक है। तो ये चीज़ आपके समझ में आ गई होगी सारी चीज़ें। अब ध्यान से समझना भाई क्या है, ये तो चीज़ मैंने आपको बता दिया भाई, ठीक है ना, कि पेसमेकर के बारे में क्या है। लेकिन ये पेसमेकर जो है ये कार्य कैसे करता है, तो ध्यान रखना। अगला पॉइंट, तो अगला पॉइंट में आप लिखेंगे कि यहाँ पर क्या है कि जैसे कि ब्रेन, ब्रेन से सिग्नल मिलते हैं और ये सिग्नल जो हैं वो जाते हैं आपके पास एस ए नोड के पास, साइनो आर्टेरियल नोड, ठीक है भाई, साइनो आर्टेरियल नोड के पास जाते हैं। फिर ये जो है सिग्नल को, ये सिग्नल को भेजते हैं कहाँ? Bundle of His, bundle of His, ठीक है। और फिर बंडल ऑफ हिस के बाद ये जो संकेत हैं ये जाते हैं परकिंजे तंतुओं के पास, परकिंजे फाइबर, तंतु कह दो चाहे फाइबर, ये परकिंजे फाइबर या तंतु के पास जाते हैं। और फिर परकिंजे फाइबर तंतु जो है इन्हें कार्डियक मसल्स, जो कि हृदय की जो मांसपेशियां हैं, कार्डियक मसल्स की हृदय की जो मांसपेशियां हैं, हृदय की मांसपेशियों तक यहाँ पर जो है इनकी, ठीक है ना, ये जो है सिग्नल पहुंचाया जाता है। ब्रेन जो है ऐसे नोड को देगा, ऐसे नोड बंडल ऑफ हिस को, फिर परकिंजे तंतुओं को, फिर कार्डियक मसल्स, हृदय की मांसपेशियां जो कि कभी भी नहीं थकती, इनके बारे में लिख सकते हैं। कार्डियक मसल्स के बारे में क्या लिख सकते हैं आप? ये कभी भी, कभी भी नहीं थकती। कार्डियक मसल, हृदय की जो मांसपेशियां हैं कभी नहीं थकती, कभी नहीं थकती। और इसी कारण जो है इन्हें मानव शरीर का वह अंग जो कभी नहीं थकता, मानव शरीर का वह अंग जो कभी नहीं थकता, उसे क्या कहते हैं? Heart. ठीक है ना भाई, तो इसे कार्डियक मसल कहते हैं। तो ये चीज़ मैंने आपको बता दी, लेकिन अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि परकिंजे तंतु क्या है, ठीक है, बंडल ऑफ हिस किसे कहते हैं। तो ये चित्र आप बना लीजिए कि जैसे कि मैं कहूँ कि ये आपका हृदय है, ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पर जो है आपके चार पार्ट थे Heart के, ध्यान समझना, प्रश्न बनते हैं भाई यहाँ से, इसलिए मैं इसको बता रहा हूँ कि ये चार पार्ट आपको बता दिए। ये एक पार्ट तो ये हो गया, मतलब ये इसको ऐसे, ठीक है। तो यहाँ से दो नोड होते हैं, मैंने आपको बताया था, यहाँ से इधर तो एस ए नोड और इधर मान लीजिए ये आपका ए वी नोड, ठीक है। और यहाँ पर आपका पेस मेकर लगा रहता है भाई, ठीक है, ठीक है। अब ध्यान समझना, यहाँ पर जो है हृदय की जो मांसपेशियां होती हैं वो यहाँ पर, ये जो जो लाइन है ये वाली लाइन ऊपरी मांसपेशियां भी ध्यान रखना, ये ऊपरी, ऊपर का है, ऊपर का आइटम, क्योंकि हृदय को अगर ऐसे मारते तो अंदर का जो हिस्सा, जो दीवार होती थी ना, जो इस रक्त को इधर जाने से रोकती है इसको इधर जाने से, तो उसे तो सेप्टम कहते हैं। लेकिन ऊपर की जो है, ऊपर की सतह के बारे में बात है, ऊपर की सतह में ये लाइनिंग होती है, इसे कहते हैं bundle of His, bundle of His, क्या कहते हैं? Bundle of His. और यहाँ पर यानी कि यहाँ से झाड़ियाँ सी निकलती हैं, ऐसे ये निकल गई तो यहाँ से ऐसे मांसपेशियाँ ऐसे, ठीक है ना, ये फिर यहाँ से ऐसे और ये ऐसे ऐसे, और ये जो झाड़ियाँ सी जो आपको दिख रही हैं इन्हें कहते हैं परकिंजे तंतु। क्या कहते हैं? परकिंजे तंतु। तो ये परकिंजे जो है वो और ये हिल्स जो है, ये सब वैज्ञानिकों के नाम के ऊपर, क्योंकि इन्होंने इनके ऊपर रिसर्च की थी, तो ये चीज़ें आपको यहाँ बता दी गई है भाई, ध्यान रखना, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा अजीब व गरीब लगेगा ये जो मैंने अभी अभी बताया, लेकिन यहाँ से प्रश्न बनता है कि जो हमारा ब्रेन जो है वो सिग्नल ऐसे नोड को देता है, ऐसे नोड जो है वो बंडल ऑफ हिस को देता है, यानी कि यहाँ से ऐसे करता है, फिर यहाँ, यहाँ से यहाँ जाता है, फिर बंडल ही बंडल ऑफ हिस जो है वो परकिंजे तंतुओं को देता है, फिर कार्डियक मसल पे जो है वो संकेत जाते हैं, फिर हमारी धड़कनें चालू रहती है भाई, ठीक है।
ठीक है। और ये जो Heart जो मैंने आपको बताया कि ये सूचना का प्रवाह कैसे होता है कि पेसमेकर जो है वो करंट का फ्लो करता है, फिर वो ऐसे नोड से कहाँ पर, देखो ब्रेन, ब्रेन से फिर कहाँ जाती है, ये जाती है ऐसे नोड पर, साइनोएट्रियल नोड, फिर ये किसको देता है आपका बंडल ऑफ हिस, तो बंडल ऑफ हिस आपको देख लिया ना, देखो ये, ठीक है ना। फिर ये पहुंचाता है ये झाड़ियों को, परकिंजे तंतुओं को, और फिर यहाँ से फिर मसल्स पे जा करके जो है वो व्यवस्था बनती है। तो ये आपकी इस जो है सूचना का या फिर Heart का जो चलता है ना उसका, यानी कि यहाँ पर लिख सकते हैं आप क्या कि Heart कंडक्टिंग सिस्टम, यानी कि Heart जो सूचना का प्रवाह है, heart heart conductive system, heart conductive system में रुकावट को ही Heart अटैक, Heart अटैक या दूसरे शब्द से भी जाना जाता है आजकल इसको कार्डियक अरेस्ट भी कहते हैं भाई, कार्डियक कार्डियक अरेस्ट, ठीक है। या फिर आप इसे लिख सकते हैं Heart फेल हो गया भाई। तो Heart अटैक कह दो, चाहे कार्डियक अरेस्ट कह दो, चाहे Heart फेलियर कह दो, एक ही बात है कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ जो है वो आपकी समझ में आ गई होगी आपको, रक्त के बारे में सारी चीज़ें, Heart के बारे में सॉरी, ठीक है। तो परकिंजे हिंस तंतु ये सब थोड़ा सा ध्यान रखना भाई, ठीक है। ये कई टीचर्स जो है नहीं पढ़ाते हैं, लेकिन मैंने क्योंकि प्रश्न मैंने देखा है इनके बारे में, ऐसे नोड तो ये तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार प्रश्न पूछ लिया। कृत्रिम पेसमेकर की खोज जॉन कॉप्स ने, तो ये सारे पॉइंट जो हैं आप याद रखेंगे। मैं भी जब टाइम मिलेगा तो आपको ज़रूर याद कराऊंगा, ठीक है ना भाई। अब अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो ध्यान से समझना कि ज़्यादातर जो चीज़ें हैं मैंने आपको बता दी है, ध्यान रखना, ठीक है। शायद ही कोई पॉइंट बचा हो, और अगर कोई पॉइंट बच भी जाए ना तो आप चिंता मत करना, उन पॉइंटों को मैं जब क्वेश्चन आंसर आपको कराऊंगा बाद में कभी कुछ क्वेश्चन, यानी कैसे ना कैसे आपके पास मैं वो पहुंचा दूंगा क्वेश्चन, अगर कोई छूट भी जाएगा तो, ठीक है ना भाई। तो ये सारी चीज़ मैंने आपको कवर करा दी है, ठीक है ना।
अब जो आगे की बात जो हमारी बच गई है वो है रक्त समूह, जो कि हम अगली क्लास में चर्चा करेंगे, ठीक है। लेकिन थोड़ा सा और रह गया है, उसको हम कवर कर लेते हैं, जो कि मैंने आपको बताया नहीं है, तो वो भी लिख लीजिए आप। क्या है देखो, अगला पॉइंट आप लिखेंगे क्या, कि जो मैं शुरू से ही एक चीज़ लिखता लिखाता आ रहा हूँ आपको कि जैसे ये आपका Heart है, ठीक है ना, और इस Heart के बीच में एक दीवार होती है भाई, जो कि आपके जो रक्त है उसको शुद्ध और अशुद्ध रक्त को, क्योंकि आपको पता है कि इधर की साइड तो कौन सा रक्त होता है, इधर की साइड शुद्ध प्योर, पेवर कहते हैं देसी भाषा में यार, पेवर ब्लड, शुद्ध रक्त होता है इधर की साइड बाएं हाथ की तरफ, ये आपका लेफ्ट हिस्सा है, और ये कौन सा है, राइट। तो राइट भाग की साइड आपका जो रक्त बहता है वो इम्प्योर होता है, अशुद्ध, इम्प्योर ब्लड। और बीच में आप ये जो दीवार जो देख रहे हैं, ये वाली दीवार, इस दीवार को कहते हैं क्या, सेप्टम। सेप्टम क्या कहते हैं, सेप्टम। प्रश्न पूछा भी जाता है भाई इससे, सेप्टम से। तो सेप्टम जो है इसके बारे में समझ में आ गया होगा कि इसका क्या कार्य है। तो ये आप लिख सकते हैं कि ये हृदय के, हृदय में, Heart में शुद्ध व अशुद्ध रक्त को अलग करता है, ठीक है ना भाई। और इस सेप्टम के बारे में अगर मैं बात कहूँ आपके कि सेप्टम की बात है, तो सेप्टम में आप एक पॉइंट और लिख लेंगे कि सेप्टम का विकास, सेप्टम का विकास शिशु में गर्भावस्था के दौरान ही हो जाता है भाई, ठीक है ना बेटा। छोटे बच्चों में जो प्रेग्नेंट होती है महिलाएं, तो उसके गर्भ में ही सेप्टम का विकास हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पर ज़्यादातर देखो अब यहाँ पर मैं थोड़ी सी चीज़ें ज़्यादा आपको बताऊंगा, आप दिक्कत ना करें, मतलब थोड़ा सा टेंशन में ना रहें कि भाई क्या पढ़ा दिया, तो थोड़ा समझिए भाई कि सेप्टम का जो विकास है वो गर्भावस्था के दौरान ही हो जाता है, जब बच्चा पैदा होता है, मतलब जो माँ के पेट में प्रेगनेंसी क्लियर होती है, ठीक है। और भ्रूण जो होता है यानी कि जो शिशु होता है, जो पेट में बच्चा होता है, तो बच्चे का जो पोषण है वो आगे जा कर के जब मैं मानव के जो प्रजनन तंत्र जब मैं पढ़ाऊंगा आपको, जब महिला के प्रजनन तंत्र पढ़ाऊंगा तब जाके क्लियर करेंगे, ठीक है। तो एक शब्द होता है प्लेसेंटा, प्लेसेंटा, प्लेसेंटा के द्वारा, और प्लेसेंटा के द्वारा में भी अगर आपसे पूछे कि कौन, तो एक, एक एमाइल, एमाइकल कॉर्ड, एमाइकल कॉर्ड, ठीक है, एमाइकल कॉर्ड के द्वारा जो है बच्चे का पोषण होता है, द्वारा भ्रूण का, भ्रूण लिख सकते हैं, बच्चा नहीं, भ्रूण, भ्रूण का पोषण होता है भाई। तो ये चीज़ सब, ये प्लेसेंटा और एमाइकल जो है ये आपके समझ में आ जाएगा बाद में, चिंता मत करो, ठीक है। तो ये पोषण यहाँ होता है। लेकिन जब कई बार जो माँ होती हैं, ध्यान रखना, वो जब जिस इलाके में रहती हैं तो वहाँ कुछ पानी की प्रॉब्लम होती है, पानी जो है वो सही नहीं होता, तो कुछ पानी ऐसे जल का सेवन कर लेते हैं कि उसमें जो नाइट्रेट की जो मात्रा है वो अधिक होती है भाई। तो जब नाइट्रेट की मात्रा जिसमें अधिक और उस पानी का सेवन अगर वो महिला कर ले तो उसमें जो भ्रूणावस्था के दौरान जो बेबी होता है पेट में, उसमें सेप्टम बनता ही नहीं है भाई, सेप्टम का विकास ही नहीं होता। अब आप मुझे बताओ, बीच की दीवार या सेप्टम बनेगी नहीं तो आपका शुद्ध और अशुद्ध रक्त जो है वो क्या हो जाएगा, मिक्स हो जाएगा। और जब शुद्ध और अशुद्ध रक्त मिक्स, रक्त जो है वो मिक्स हो जाएगा, तो जिससे जो बेबी होता है, जो बच्चा होता है, उसका जो त्वचा का जो कलर है वो नीला हो जाता है भाई। और जो नीला हो जाता है तो इसी कारण इस, इस बीमारी को, ये जो मैंने पूरा बताया ना, ये बीमारी है एक तरीके से, तो इसको ब्लू बेबी सिंड्रोम कहते हैं। क्या कहते हैं? Blue baby syndrome. अगर आप देखना चाहते हो कि ऐसे भाई कैसे होता है ये बच्चा ऐसे, तो आप देख सकते हैं कि इसमें तो है ही नहीं, हाँ है, ये देखो भाई, यानी कि ऐसे बच्चे जो पैदा होते हैं ब्लू बेबी सिंड्रोम वाले, वो ऐसे दिखाई देते हैं, आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पर ज़्यादा नीले ऐसे नहीं कि बिल्कुल नीले ही हों, लेकिन हाँ नीलापन यहाँ चेहरे पे या अंग पर दिखाई देता है, इसे ब्लू बेबी सिंड्रोम कहते हैं, ठीक है ना बेटा। तो आप समझ गए होंगे सारी चीज़ें। तो आप इस चीज़ को, इन पॉइंटों को लिख भी सकते हैं कि माँ द्वारा नाइट्रेट नाइट्रेट की अधिक मात्रा वाला दूषित जल पीने से भ्रूण में सेप्टम का विकास नहीं होता। ठीक है, ठीक है, तो आगे अगले पेज पे लिख देते हैं कि सेप्टम का विकास नहीं होता, जिससे शुद्ध व अशुद्ध रक्त मिक्स हो जाता है। अशुद्ध और अशुद्ध रक्त मिक्स हो जाएगा, जिससे ब्लू ब्लू बेबी सिंड्रोम रोग हो जाता है, जिसमें बेबी की स्किन, त्वचा का रंग ब्लू हो जाता है। आगे होगी बात समझ में, तो इसे ब्लू बेबी सिंड्रोम कहते हैं, ठीक है। तो ये एक घातक बीमारी है, तो ये मैंने आपको बता दिया भाई, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपका रह रहा था। तो सेप्टम पूछ लिया जाता है कि मानव के हृदय का वह पार्ट कौन सा है जो शुद्ध और अशुद्ध रक्त को अलग करता है, सेपरेट करता है, तो वो है आपका सेप्टम, ठीक है। जो नाइट्रेट की अधिकता अगर होती है किसी जल में, उसको पीने से वो जो बेबी जो शुरुआत में जो बच्चा भ्रूण में पेट में होता है, माँ के पेट में, वो सेप्टम बनता नहीं है और वो शुद्ध और अशुद्ध रक्त जो है वो मिक्स हो जाता है भाई, ठीक है ना भाई। तो ये चीज़ें आपकी समझ में आ गई होगी।
आगे एक दो पॉइंट और मैं आपको बता देता हूँ कि जो कि परीक्षा से यानी कि इस टॉपिक से संबंधित नहीं है, क्योंकि अगला टॉपिक जो हम पढ़ेंगे अगली क्लास में वो है आपका ब्लड ग्रुप, ठीक है। लेकिन ब्लड ग्रुप को ढंग से एक ही अलग क्लास में पढ़ेंगे तो इसलिए मैं यहाँ मिक्स नहीं कर रहा हूँ, ठीक है ना। लेकिन कुछ प्रश्न एक्स्ट्रा ऐसे हैं कि जो डायरेक्ट परीक्षा में पूछे जाते हैं, तो उनको भी आप लिख लीजिए, क्योंकि उनको हम ऐसे कराएंगे एक एक, ठीक है। तो सबसे पहले ये प्रश्न पूछा जाता है कि जो बैंडेड होती है, बैंडेड, बैंडेड, ये परीक्षा में पूछे गए प्रश्न। बैंडेड का मतलब जो चिपकाने वाली पट्टी होती है, चिपकाने, चिपकाने वाली पट्टी। अरे बैंडेड होती है ना जो चिपका देते हैं, फुंसी हो जाती है वो चिपका देते हैं, थोड़े थोड़े छिद्र से होते हैं उसमें, ब्राउन की कलर की सी भाई, ठीक है ना। तो इसका आविष्कार किसने किया, ये प्रश्न पूछा जाता है। तो इसका आविष्कार जो किया गया उस व्यक्ति का नाम है Earl Dickson. Earl Dickson, Earl Dickson ने बैंडेड जो चिपकाने वाली पट्टी है उसका आविष्कार किया था भाई, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको आनी चाहिए, ठीक है। और अगर मैं आगे की बात करूं तो एक पॉइंट और आप लिख सकते हैं यहाँ पर कि एक प्रश्न और बन सकता है क्या, कि हमारे शरीर में अगर हमारे शरीर में जो पारा है, पारा जिसे आप एच जी भी कह सकते हैं, हीमोग्लोबिन को एच बी कहते हैं, ये एच जी है, तो पारा जो एच जी की मात्रा बढ़ जाए, मात्रा बढ़ जाए तो एक रोग होता है जिसका नाम है मिनी माता, मीना माता या मिनी माता। तो मीना माता रोग हो जाता है कुल मिला के। तो ये प्रश्न पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सा रोग जो है पारे की अधिकता से या, ठीक है ना, एच जी की अधिकता से होता है, उसे मीना माता रोग कहते हैं, ठीक है। तो ये जो मीना माता जो रोग है, मीना माता, ये रोग क्यों, इसका नाम मीना माता, क्या ये कोई माता है? नहीं, कि ये जो जापान में एक, जापान में एक मीना माता लेक है, झील है, जापान में मीना माता झील है, तो उस मीना माता झील में मछली से फैला था ये। तो इस मीना माता जो झील का नाम है जापान की, तो उस कारण इसे मीना माता रोग कहते हैं भाई। और ये जो रोग है मीना माता रोग, ये त्वचा से संबंधित है भाई, किससे संबंधित है? त्वचा से। मीना माता क्यों कहता है कि जापान में एक झील थी मीना माता, तो वहाँ में एक मछली थी तो उससे फैला था, जैसे कोरोना जो है आपके चीन से फैला था, ठीक है, वैसे ही। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखेंगे। एक प्रश्न और आपसे बन सकता है यहाँ पर, क्या एक प्रश्न ये बन सकता है कि हमारे शरीर में अगर, हमारे शरीर में अगर कैडमियम, कैडमियम सीढ़ी की मात्रा अगर अधिक हो जाए, की मात्रा अगर बढ़ जाए मान लीजिए, तो कौन सा रोग हो जाता है? तो उसका रोग का नाम है ईटाई, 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 दो बार लिखेंगे, ईटाई ईटाई रोग हो जाता है भाई। कौन सा रोग हो जाता है? ईटाई ईटाई, मतलब ईटाई का मतलब I T A, itai itai. तो इटाई इटाई रोग प्रश्न पूछ लिया जाता है किस धातु की वजह से मात्रा से होता है, तो ईटाई ईटाई रोग। तो इस ईटाई ईटाई रोग में क्या है कि इसमें पूरे बदन में, पूरे बदन में क्या होता है, दर्द होने लगता है भाई, ठीक है ना भाई। तो ये कैडमियम की मात्रा से यानी कि अधिक हो जाए तो पूरे बदन में दर्द होने लगता है, इसे ईटाई ईटाई रोग कहते हैं भाई। तो ये प्रश्न पूछ लिया जाता है, कैडमियम की अधिकता से ये, पारे की अधिकता से ये, और आपको ये जो नाइट्रेट की अधिकता हो जाए तो वो सेप्टम का विकास ही नहीं करने देता, ठीक है। और ये चिपकाने वाली जो बैंडेड पट्टी है, इसका आविष्कार जो है वो किसने किया था? अर्ल डिक्सन ने। किसने किया था? अर्ल डिक्सन ने। तो ये भी चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है ना भाई। आगे की क्लास में जो है वो हम आपको पढ़ाने वाले हैं, लेकिन एक चीज़ और एक प्रश्न और लिख लीजिए, परीक्षा में पूछे जाते हैं डायरेक्ट ये प्रश्न। वो प्रश्न क्या है कि आपने एक सुना होगा कि एक तो क्रेब्स चक्कर बताया था मैंने श्वसन तंत्र में, ठीक है ना। तो क्रेब्स चक्कर तो कहाँ चलता है भाई? क्रेब्स, क्रेब्स चक्कर तो चलता है आपके श्वसन तंत्र में पड़ता है, श्वसन तंत्र में पड़ा था, और ऑक्सी श्वसन होता है इसमें, है ना, ये बताया था मैंने। और ये होता है कहाँ? माइटोकॉन्ड्रिया में, माइटोकॉन्ड्रिया के कोशिकीय श्वसन, कोशिकीय श्वसन, इतना याद रखेंगे। क्रेब्स चक्कर तो मैंने वहां बताया था, लेकिन एक चक्कर और है जिसका नाम है, हालांकि मैं जिसके बारे में बता चुका हूं लेकिन फिर भी देख लीजिए दोबारा, ऑर्निथिन चक्र।
तो ऑर्निथिन चक्र जो है ये लीवर में चलता है भाई, लीवर में, यकृत में। और लीवर में इस ऑर्निथिन चक्र के द्वारा यूरिया का निर्माण होता है भाई, यूरिया का संश्लेषण या निर्माण होता है भाई ऑर्निथिन चक्र के द्वारा। ठीक है, एक प्रश्न और लिखेंगे आप, क्या लिखेंगे कि कि भारत में, क्योंकि भारत का जो राष्ट्रीय खेल है वो कौन सा है, हॉकी है, तो आप यहाँ लिख सकते हैं क्योंकि प्रश्न आए हुए हैं भाई ये, भारत में हॉकी जो कि भारत का राष्ट्रीय खेल है हॉकी, वो हॉकी जो है ये हॉकी कौन सी लकड़ी से बनती है भाई भारत में? तो ये भारत में एक लकड़ी भाई, लड़की ने लकड़ी है जिससे हॉकी बनाई जाती है, जिसका नाम है मॉरस, मॉरस अल्बा। परीक्षा में पूछा गया है भाई ये प्रश्न, मॉरस अल्बा। आप अपने आप में डेढ़ होशियार न समझें, मैं जो पढ़ाता रहूँ उसको रट लो बस। भारत में जो हॉकी बनती है वो कौन सी जो लकड़ी का प्रयोग करते हैं, मॉरस अल्बा लकड़ी का प्रयोग करते हैं। लकड़ी का नाम है ये, लकड़ी का मजबूत होती है भी, ध्यान रखना, ठीक है। लेकिन प्रश्न ये पूछ ले कि क्रिकेट का बल्ला, क्रिकेट का जो बल्ला है वो कौन सी जो लकड़ी से बनता है, तो उसके लिए भी आप लिख लीजिए, ठीक है। वो है सैलिक्स, सैलिक्स परपारिया, परपारिया। तो सैलिक्स परपारिया से बनता है भाई साहब क्रिकेट का बल्ला। आगे के बाद समझ में, ठीक है। तो ये चीज आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। एक दो प्रश्न और आप लिख सकते हैं क्या, कि अगर मैं आपसे ये कह दूं कि कुछ अनुसंधान संस्थान है, सेंटर है, ठीक है, वो कहाँ कहाँ है, तो सेंटर लिख दीजिए, चाहे सेंटर या अनुसंधान संस्थान, सेंटर या अनुसंधान संस्थान के बारे में प्रश्न बनते हैं। तो यहाँ से मैं कई लिख रहा हूँ, यहाँ पर ध्यान से समझना कौन कौन से हैं। पहला अगर मैं कहूँ कि आपसे कि डीएनए फिंगरप्रिंट, फिंगरप्रिंट कोई कई बार कई कांड हो जाते हैं, कोई मर्डर हो जाता है, तो डीएनए का फिंगरप्रिंट, ये डायग्नोस्टिक सेंटर है ये डीएनए फिंगरप्रिंट का, ये है आपका हैदराबाद में। कहाँ ये? हैदराबाद हैदराबाद में। कहाँ पर ये? हैदराबाद में, ठीक है। लेकिन कई बार प्रश्न ये पूछ लिया जाता है कि प्लाज्मा, प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान, तो प्लाज्मा की अगर बात करें तो प्लाज्मा में आप क्या याद रखेंगे, ये आपके गांधीनगर गुजरात में है, ठीक है। और एक प्रश्न पूछा जाता है आपसे क्या कि टीबी का, टीबी का यानी ट्यूबरक्लोसिस, टीबी की बीमारी होती है ना टीबी, टीबी का जो अनुसंधान संस्थान है TB tuberculosis centre research centre, research centre, वो आपका चेन्नई में है। टीबी के मरीज चेन्नई में, प्लाज्मा गुजरात में चाहिए और डीएनए जो है वो हैदराबाद, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको आनी चाहिए, तो ये मैंने आपको बता दिया। अगली क्लास में जो ये थोड़ी अलग नॉलेज थी तो ये मैंने आपको बता दी, क्योंकि ये किसी टॉपिक में नहीं आते हैं, बीच बीच में पूछ लिए जाते हैं, तो ये भी आपको पढ़ने हैं भाई। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, शुभ रात्रि।